सिन्धु सुतामा विष्णु प्रिया महालक्ष्मी मैया की भर्त जनों आप सभी को धन धान यश्ट सुख वैभवित्यादी देने वाली मैया है मैया महालक्ष्मी कहते हैं इनका पूजन आराधन करने वाला प्राणी जीवन में कभी दारित्री को प्राप्द नहीं करता वेद पुराणों में तो माता महालक्ष्मी के प्राकच्य की अनेक अनेक गाथाएं है परंतु आज मैं आपको मैया महालक्ष्मी के आथ अवतारों की पवित्र संगीत मैं गाथा सुनाने जा रहा है कथा श्रमन से पहले जान लीजिए भक्तों माता के हर स्वरूप की महिमा अपरमपार है तथा समस्त कामनाओं को पूर्ण करने वाली है तो आईए सुनते हैं मैया महालक्ष्मी के आथ अवतारों की पावन गाथा बोलिये महालक्ष्मी मैया की जै महलक्ष्मी बोल रे बाणी में अमरित खोल रे बंद तेरी किसमत के ताले मैया देंगी खोल रे ओ महलक्ष्मी बोल रे बाणी में अरित खोल रे बंद तेरी किसमत के ताले मैया देंगी खोल रे ओ महलक्ष्मी नमो नमाः विश्नु पियायै नमो नमाः धन प्रदायै नमो नमाः सिंदु सुतायै नमो नमाः ओ महालक्ष्मे गमो गमा, विश्म प्यारे गमो गमा, नगप्रकारे गमो गमा, सिंदु सुतारे गमो गमा भक्त जनों मैया लक्ष्मी का पहला अवतार है आदी लक्ष्मी का जिने भक्त महालक्ष्मी के नाम से भी पोचते हों महालक्षमी का यह स्वरूप भिगूरिशी की कन्या के रूप में है श्रीमत भागवत पुराण के नुसार मा के इसी स्वरूप से त्रिदेवों का स्रिजन हुआ था और महाकाली और महासरस्वती ने भी स्रिच्टी में इसी रूप से आगार प्राप्त किया था आदी लक्षमी मैया जीव जन्तों में जीवन और प्राणियों में मोक्ष प्रदान करने वाली है तो बोलिये आदी लक्षमी मैया की भक्त जनो मा लक्ष्मी का दूजा स्वरूप धन लक्ष्मी का है नाम से ही जग जाहिर है भक्तों मा का यह स्वरूप प्राणियों को धन धान, सुख, यश और वैभव प्रदान करने वाला है मा के इसी स्वरूप ने विश्णु जी का कर्ज उबेर से चुकाया था भक्तों मा के एक हाथ में गमल पुश्पुश और दूजे हाथ में धन से भरा हुआ कलश है तो मा के इस स्वरूप को पूजने वाले जीवन में कभी रिणी नहीं रहते तो बोलिए धन लक्ष्मी मैया की भिगूरिशी की कन्या बन कर आदि लक्ष्मी मा आई तीनो देव को मैया ही तो अपने रूप से उपजाई धन लक्ष्मी रूप में विश्णु जी का कर्ज चुकाया था धन से भरे कलच से बक्तो धन धान तो लुटाया था जै महलक्ष्मी बोल रे वानी में अमरित खोल रे बंद तेरी किस्मत के ताले मया देंगी कोल रे उम्मो महालक्ष्मे नमो नमा, जिश्न प्यारे नमो नमा, मन प्यारे नमो नमा, सिंदु सतारे नमो नमा भक्तों महालक्ष्मी मा का तीजा स्वरूफ धान लक्ष्मी अर्थात अनाज लक्ष्मी अन्न पूर्णा स्वरूपा माता धान ये लक्ष्मी अपने भक्तों को अनाज प्रदान करती है यदि धान्य लक्ष्मी मा को प्रसन्य करना हो तो भोजन का अनादर कदापी नहीं करना चाहिए जिन घरों में अनाच का निरादर नहीं होता वहाँ धान्य लक्ष्मी मैया सदा अपना वास करती है तो बोलिए धान लक्ष्मी मैया की जे भक्तों मा का चोथा स्वरूप गजलक्षमी का है मा का यह स्वरूप कमल कुष्प पर विराजमान है तथा दो हाती मा का आवाहन सैदेव करते रहते हैं मा का यह स्वरूप क्रिशी और उर्वर्ता प्रदान करता है मा के इसी स्वरूप के कारण इंद्र ने अपने खोय हुए राज्य को वापस प्राप्त किया था अतह भक्त लोग इन्हें राजलक्ष्मी के नाम से भी पूचते हैं इनका पूजन करने से क्रिशी क्षेत्र में उन्नती और संतान प्राप्त होती है तो बोलिए राजलक्ष्मी मैया की धन्न लक्ष्मी मैया भक्तों अन के भंडार भरे अन पूर्णा मैया की मिल करके सब जैकार करे क्रिशी और उर्वर्ता देता गजलक्ष्मी का रूप है राज योग भगतों को देता राजलक्ष्मी रूप है जै महलक्ष्मी बोल दे बाणी में अमरित खोल दे बंद तेरी किसमत के ताले मैया देंगी खोल दे माता महलक्ष्मी का पंचं सरूप है संतान लक्ष्मी का इनका आराधन करने वाली बांज इस्त्रियां भी संतान का सुख प्राप्त करती हैं भगतों और जिन इस्त्रियों के पहले से ही बालक है वो अपनी संतानों की लंबी आयू के लिए मा के इस स्वरूप का पूजन करती है मा के स्वरूप से उनकी संतानों को अभयवदान प्राप्त होता है तो बोलिए संतान लक्ष्मी मैया की भक्त जनूप मा का छटा स्वरूप वीरा लक्ष्मी का है मा का यह स्वरूप भक्तों को युद्ध में विजय प्राप्त करवाता है मा की आठ बुजाएं हैं जिन में मा तलवार, त्रिशूर, धनुष बान आदी जैसे हमोग अस्त्र शस्त्र धारण करती है मा वीरा लक्ष्मी के आराधन से प्राणियों को सौभाग्य और सम्रिध्धी की प्राप्ती होती है तो बोलिए वीरा लक्ष्मी मैया की संतान लक्ष्मी मैया तो बांजन को संतान दे रंबी उम्र का उन बच्चों को मैया जी वर्दान दे अस्त भुजाधारी मैया का वीरा लक्ष्मी रूप है युद्ध में तो विजय दिलवाए मैया का स्वरूप है जै महलक्ष्मी बोल रे वाणी मैं अमरित घोल रे पंद तेरी किस्मत के ताले मैया तेंगी खोल रे ओ महलक्ष्मी नमो नमा विश्म प्रियारे नमो नमा मन प्रजारे जहो नमा जिंदु सुतारे नमो नमा भक्त जनों मा का सब्तम सरूप विजय लक्ष्मी अत्वा जया लक्ष्मी भी कहाया जाता है इस सरूप का अराधन करने से प्राणियों के जीवन के हर मोण पर उन्हें विजय प्राप्त होती है मा का ध्यान जो भी लगाता है जीवन में सदा सुख पाता है मा अस्ट भुजादारी कमल पुष्प पर विराजमान है तो अस्ट भुजी मा विजय लक्ष्मी की जयजय कार करते हुए बोलिये अस्ट भुजी मा विजय लक्ष्मी की जयजय मा का अस्टम स्वरूप विद्या लक्ष्मी का है भक्तों नाम से ही जाहिर है मा का यह स्वरूप प्राणियों में विद्या और ज्यान का स्रिजन करता है मा के आराधन से सभी वक्तों को शिक्षा प्राप्त होती है और प्राणि अपने जीवन में शिक्षा के सहारे अनेक अनेक उन्नतियों को प्राप्त करता है तो बोलिए शिक्षा लक्ष्मी की विजया लक्ष्मी मैया भगतों जीत सभी को देती है आर के संकट को मैया जी एक पल में हर लेती है विजया लक्ष्मी मैया सबको बुधी ज्यान प्रदान करे ज्यान और विज्यान की शिक्षा भगतों को वो दान करे जै महा लक्ष्मी बोल रे बाणी में अमरित खोल रे बंद तेरी किस्मत के ताले मैया देंगी खोल रे मालक्ष्मी नमो नमा, दिश्म प्यारे नमो नमा, धन्य प्रजारे नमो नमा, सिंदु शुपारे नमो नमा भक्त जनो मालक्ष्मी के ये आठ स्वरूर आपको धन, संपक्ति, वैभव, यश और गीर्ती प्रदान करने वाले हैं तो आईए सच्चे हृदय और सच्चे भाव से खीर सागर में विद्यमान मा विश्नु प्रिया महालक्ष्मी के इन स्वरूरूर का आराधन कीजिए और जीवन में सैदेव सुक प्राप्त कीजिए महा लक्ष्मी के इन आठ रूपों का आराधन करने वाला धौतिक जीवन में समस्त सुख भोग कर अंत में वैकुंठ लोग को प्राप्त करता है तो बोलिए अस्ट लक्ष्मी मैया की जिसने लक्ष्मी मा को धाया जीवन में सुख पाया है धन धान भंडारे भरती महा लक्ष्मी मा माया है कमल का पुष्प चड़ाओ भक्तों मैया का गुणगान करो चंदन तिलक लगा मैया को लक्ष्मी का आवान करो जैन महा लक्ष्मी कोल रे बाणी मैं अमरित खोल रे बंद तेरी किस्मत के ताले मैया देंगी कोल रे ओ महा लक्ष्मी लमो लमा दिश्म प्रियाए लमो लमा दन अप्रियाए लमो लमा दन अप्रियाए लमो लमा जिन्डु सुपायाए लमो लमा